हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका आज हम इस वीडियो में पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में स्टेडी करने वाले हैं तो वीडियो को शुरुवत करने से पहले जान देजे हमारा आज का सवाल यह रहा कि गैस लाइटर कैसे वर्ख होता है जब तो का आप इस सवाल का सोलोशन डूट रहे हैं चलिए वीडियो को शुरू करते हैं पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का मतलब तो गाइज इसके नाम से ही छुपाए कैसे C. पीजो मिन्स प्रिशर देट इस पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कंवर्स प्रेशर एनरजी इन्टू इलेक्ट्रिकर एनरजी मतलब सपोज किसी पर्टिक्लर माटेरियल को अगर हम स्ट्रेच अ कॉम्पेस करते हैं तो हमें दूसरी साइड पे होल्टेज मिल जाएगा अभी गाईज दोस पर्टिक्लर माटेरियल को हम कहते हैं पीजो इलेक्ट्रिक माटेरियल एंड दे आर नूट्रल इन नेजर मतलब दे कंटेंस दे सेम नंबर आफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव जार्जेस अभी यह जो होल्टिकल एक्सिस है उसे हम कहते हैं मेकेनिकल एक्सिस और जो होरिजंटल एक्सिस है उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल एक्सिस नाउ जब हम इसके मेकेनिकल एक्सिस पर प्रेशर अपलाई करते हैं तो इसके electrical axis के faces पर हमें opposite charges मिल जाएगे that is voltage developed होगा along electrical axis अभी इसका inverse भी true है मतलब जब हम इसके electrical axis पर voltage apply करेंगे तो ये alternatively stretch या compress होना शूरू कर देगा that is vibrate होना start कर देगा चलिए अब हम इसके circuit diagram को देखते हैं as you can see coil L1 और L2 transistor के जोरा connected है और coil L3 induction effect से connected है and variable capacitor C यूज किया है to change the frequency जब हम oscillating circuit को high voltage current पास करेंगे तो this circuit will start oscillating with frequency given by f is equal to 1 upon 2 pi under root Lc and due to transformer EMF is induced in coil L3 and high frequency alternative voltages are passed to plates A and B as a result inverse speedo electric effect takes place and हमें crystal vibrate होना start हो जाएगा with frequency f is equal to 1 upon 2 L under root y by rho now when f1 and f2 both frequencies are equal हमें ultrasonic sound मिल जाएगा अब चलते हैं guys हमारे आज के question के ओर that is how gas lighter works असल में इसमें भी piezoelectric effect यूज होता है है से when we press the button pressure apply किया जाता है piezoelectric material के उपर और as a result हमें spark मिल जाता है विडियो कैसे लिगी comment box में जरूर mention कीजे subscribe करना ना भूलिए ताकि आप पाए हमारे विडियो सबसे पेड़े thanks for watching